सर्दियों के मौसम में गोभी बहुत अच्छी मिलती है और बहुत ही ज़्यादा ये फ्रेश होती है और इसकी जो सब्ज़ी है हर घर में बनती है। लेकिन आज की जो सब्ज़ी है ये मेरी मॉम स्टाइल है। मम्मी जैसे हमारी बनाती थी सेम वैसे ही पंजाबी स्टाइल से हम इसको बनाएंगे। यहाँ पे हमने गोभी कट कर ली है, छोटे छोटे टुकड़ों में हमने इसको कट कर लेना है। और यहाँ पे आलू भी कट कर लिए हैं दो मैंने, और यहाँ पे टमाटर की प्यूरी बना ली है, तीन टमाटर की प्यूरी बनाई है और तीन प्याज की भी हमने पेस्ट बना ली है। यहाँ पे हमने लहसुन को क्रश करके रख लिया है और यहाँ पे थोड़े से आलू कट किए हैं और यहाँ पे डंठल कट किए हैं। मेरी मम्मी जो सब्जी में जो फ्रेश डंठल होते हैं उनको कट करके डालती है तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे पानी मैंने बहुत अच्छा गर्म कर लिया है और गैस बंद कर दी है। अभी गोभी को पानी के अंदर डालते हैं। यहाँ पे बॉयल नहीं करना है इसको, बस गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए रखना है और फिर धो लेना है। इससे जो इसमें पेस्टिसाइड्स वगैरह होते हैं, जो इसमें डस्ट वगैरह होती है, वो सारी निकल जाती है। इसको आप अच्छी तरह एक बार डिप करें, दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दें, फिर आप नॉर्मल ठंडे पानी से इसको धो लें। यहाँ पे हमने कढ़ाई में सरसों का तेल डाला है, क्योंकि जो हम गांव में सब्जी बनाते हैं वो सरसों के तेल में बनाते हैं। आप यहाँ पे रिफाइंड, देसी घी, ऑयल कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो सूखी सब्जी होती है उसका सरसों के तेल में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक चम्मच जीरे का डाल दिया है, चॉप किया हुआ लहसुन डाल दिया है। यहाँ पे मैंने आठ से दस कलियाँ लहसुन की ली थी, उनको चॉप कर लिया था अच्छी तरह। अब इसे भी थोड़ा सा भून लेते हैं। लहसुन को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसमें कलर नहीं आना चाहिए। जब हल्का सा पके तभी इसके अंदर प्याज की प्यूरी डाल दें, या फिर प्याज आप यहाँ पे चॉप करके भी डाल सकते हैं। अब इसको हमने पकाना है थोड़ा सा कलर आने तक, जब तक प्याज का पानी नहीं सूख जाता है और एक अच्छी सी खुशबू नहीं आ जाती है, तब तक इसके अंदर थोड़ा सा नमक भी डाल देते हैं। नमक डालने से जो मसाला है बहुत जल्दी भून जाता है। और इसे भी हम लो से मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे। पाँच से सात मिनट में ये जब मसाला पक जाए तो इसके अंदर हींग डाल दीजिए। या आप हींग को पहले भी डाल सकते हैं तड़के में। हींग से गोभी का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का आधा चम्मच डाला है, थोड़ी सी मैंने हल्दी डाली है। हल्दी आप यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसको भी थोड़ा सा पका लेना है। ये जो मसाले हैं आपने टमाटर डालने से पहले डालने हैं ताकि अच्छी तरह कुक हो जाएं और जो हल्दी का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। ये अब पक चुके हैं। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं अपनी टमाटर की प्यूरी। टमाटर की प्यूरी जब मैंने बनाई थी इसके अंदर मैंने डाल दिया था अदरक, हरी मिर्च, तो वो भी साथ में ही पीस चुके हैं, उनका टेस्ट भी इसके साथ ही आ जाएगा। अब इसे पका लेते हैं बिल्कुल अच्छा सा, जब तक टेक्सचर नहीं आता है और जब तक मसाला ऑयल नहीं छोड़ता है। अब मसाले को अच्छी तरह मिक्स करके ढक के भी पका सकते हैं। लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे तो मसाला बहुत ही अच्छा पक जाता है। अब ये मसाला पक चुका है, बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे बाकी के एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट जो हमने कट करके रखे हुए हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपने डंठल डालने हैं। ये जो डंठल है इनको आपने दो से तीन मिनट तक मसाले के अंदर भूनना होता है। यहाँ पे अगर आप मटर डालना चाहते हैं तो मटर भी डाल सकते हैं, आपकी मर्जी रहेगी।
तो डंठल को मैंने यहाँ पे चार से पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह भून लिया है। बहुत ही अच्छा सा ये कुक हो जाने चाहिए। अब इसके अंदर आलू डाल देते हैं। गोभी को मैंने सबसे लास्ट में डालना है, क्योंकि अगर गोभी को हम पहले डाल देंगे तो गोभी बहुत जल्दी कुक हो जाती है और ये आलू और डंठल हमारे कच्चे रह जाते हैं, तो उससे मज़ा नहीं आता है। तो आलू और डंठल को आपने पहले अच्छी तरह चार से पाँच मिनट के लिए पका लेना है। थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला मैं बाद में डाल रही हूँ ताकि इसका फ्लेवर अच्छा आए। अब हम इसे भी मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, चार से पाँच चम्मच के करीब पानी डालिए और इसको ढक के पकाइए पाँच मिनट के लिए, बिल्कुल लो फ्लेम पे, बिल्कुल धीमी आंच पे आपने पाँच मिनट के लिए पकाया इसको। तो इसका कलर देख लीजिए कितना बढ़िया आ गया है और टेक्सचर बहुत ही अच्छा हो गया है। आलू है और डंठल है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर गोभी को डाल देते हैं। गोभी को मैंने ठंडे पानी से दो से तीन बार धो लिया था। अब इसके अंदर मिक्स करते हैं और कुक करेंगे फिर पाँच मिनट के लिए ढककर लो फ्लेम पे। पाँच मिनट गोभी को पकने में लगे हैं। बहुत ही अच्छी सी ये कुक हो चुकी है। मैं बहुत ज़्यादा मैशी सी गोभी नहीं बनाती हूँ, थोड़ी खड़ी बनाती हूँ। अगर आपको थोड़ी और ज़्यादा मैशी चाहिए तो आप इसे दो मिनट के लिए और पका लें, लेकिन मेरे लिए ये परफेक्ट है। अब ये बन चुकी है। अब इसको आप चेक कर लीजिए एक बार, आलू को चेक कीजिए पहले, फिर बाद में गोभी देखिए कि सॉफ्ट हुई है कि नहीं हुई है। अब इसके अंदर मैं डाल देती हूँ धनिया लास्ट में, और ये अब सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म परांठे के साथ, रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। मेरी मॉम के स्टाइल की गोभी की सब्ज़ी तो बनकर तैयार हो गई है। आप गोभी की सब्ज़ी कैसे बनाते हैं वो भी हमें ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे अगर टमाटर नहीं डालने हैं तो यहाँ पे दही का यूज़ आप कर सकते हैं। मैं कई बार ऐसे कर लेती हूँ, उससे भी गोभी बहुत अच्छी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। तो लीजिए ये सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है। आपको ये वीडियो कैसी लगी है हमें ज़रूर बताइएगा एक कमेंट करके। Thank you for watching. Next recipe के साथ आते हैं, तब तक के लिए बाय।